हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे, थोड़ी बहुत पढ़ाई भी कर रहे होंगे जो कि बहुत ज़रूरी है। माना कि पेपर में टाइम है अभी, बट यार आप पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, तभी आपके जो परसेंटेज है वो इंक्रीज़ होंगे। चलो आज स्टार्ट करते हैं इंटरनल कंट्रोल, इंटरनल चेक, और क्या आता है इसमें? एक आता है इंटरनल ऑडिट। ये, ये आज का पहला टॉपिक है, internal control, internal check, internal audit. एक बार हम आ, अच्छे से समझ लेते हैं ये है क्या, इसका ओवरव्यू दिया जान लेते हैं, उसके बाद हम डिटेल में इसको एक एक चीज़ पढ़ेंगे। <clears throat> देखो दोस्तों, होता क्या है, <clears throat> अब कंपनी में पचास तरीके के काम होते हैं। IT management भी होता है, फाइनेंस डिपार्टमेंट भी होता है, परचेज डिपार्टमेंट भी होता है, सेल्स डिपार्टमेंट भी होता है, एसेट का फिक्स एसेट के जो रखवाली होती है उसका सेफ गार्डिंग का डिपार्टमेंट भी होता है। तो एक बड़ी कंपनी में ना बहुत सारी चीज़ें होती हैं। <clears throat> तो अब कंपनी क्या चाहती है कि सारी चीज़ें सुचारू रूप से चले, <clears throat> ठीक है। अब हर डिपार्टमेंट में पचास पचास बंदे बैठे हैं, सौ सौ बंदे बैठे हैं, हज़ारों बंदे भी बैठते हैं। बड़ी बड़ी कंपनियाँ होती है ना, जैसे टाटा, अंबानी, इनकी जो कंपनियाँ होती हैं इसमें लाखों एम्प्लॉय होते हैं, <clears throat> ठीक है। <clears throat> तो अब काम ढंग से चले कैसे यार? कोई अगर मान लो सेल्स डिपार्टमेंट है, परचेज डिपार्टमेंट है मान लो, ठीक है, परचेज डिपार्टमेंट है, मान लो परचेज डिपार्टमेंट में मान लो सौ पचास लोग हैं, वो पचास लोग क्या करते हैं मिल के ना ऐसा करते हैं कि सामान तो खरीद लेते हैं वो दस रुपये का, और बोलते हैं कंपनी को कि हमने तो जी हज़ार रुपये का, सौ रुपये का ख़रीदा है और नब्बे रुपये जेब में। तो ऐसे ऐसे चीज़ों को, फ्रॉड को, जैसे एक और होता है अटेंडेंस, है ना, पंचिंग मशीन तो सुनी होंगी आपने कि अटेंडेंस कैसे लगाई जाती है कि कितने बजे आया, तो एक मशीन ही लगा दी। एम्प्लॉय आया जी नौ बजे की टाइमिंग है अगर सुबह की, तो एम्प्लॉय ने अपना उसमें पंचिंग मशीन में अपना क्या लगा दिया, अंगूठा लगाया, ठीक है। ऐसा वो पंचिंग मशीन नहीं होती ना जो आपके आधार कार्ड पे भी होता है, जब कहीं आधार कार्ड में कुछ वो करवाना जाते हो तो पंच लगाया तो टाइमिंग रिकॉर्ड हो जाती है।
मान लो कोई एम्प्लॉय आता है ग्यारह बजे, बारह बजे, दो बजे और पता ही नहीं किसी को, रजिस्टर में तो उसने लिख दिया, तो इसके लिए क्या कंट्रोल लगा दिया, एक मशीन ही लगा दी, पंचिंग मशीन लगा दी, उससे उसके आने जाने की टाइमिंग रिकॉर्ड हो जाती है। ठीक है, तो सारी चीज़ें सुचारू रूप से चले उसके लिए कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन, कुछ पॉलिसीज़ बनाई जाती हैं, उसे बोलते हैं इंटरनल कंट्रोल। वो फाइनेंशियल भी हो सकता है, वो मैनेजमेंट को चेक करने के लिए भी हो सकता है, वो पूरी ऑर्गेनाइजेशन में काम कैसे चल रहा है सुचारू रूप से उसको सही से चेक करने के लिए भी हो सकता है। ठीक है, अब ये मोटा मोटा ज्ञान ले रहे हैं, उसके बाद हम डेप्थ में समझेंगे। उसके बाद आता है इंटरनल चेक। इंटरनल चेक क्या होता है दोस्त कि इंटरनल कंट्रोल तो आपने मोटा मोटा लगा दिया, ठीक है, जैसे मान लो इसी का एग्जांपल लेते हैं, ठीक है, अटेंडेंस का। अटेंडेंस आपने लगा दी, अब ऐसा हो जाए कि ऑटोमेटिकली चेक हो जाए कि कौन बंदा सही टाइम पे आया है, किसका हाफ डे लगना चाहिए, किसका नहीं। तो इसमें क्या होता है, <coughs> इसका ना एक बंदा, मान लो एचआर टीम, एचआर टीम भी लगी हुई है वो देखने में कि अगर कई बार क्या होता है मशीन ही ख़राब हो गई, या मान लो कई बार क्या होता है कि वो टाइम पे तो टाइम पे आया नहीं, लेकिन <coughs> आ, उसने ना जो इस मशीन को संभालने वाला बंदा था ना उससे बातचीत कर ली, ये क्या करता था उस बंदे की टाइम सही कर देता था अंदर जाके। ठीक है, तो ये चीज़ अपने आप ही चेक हो जाए, उसका कोई सिस्टम बिठाया बिठा दिया जाए। मान लो इसने कनेक्ट कर दिया इसको कैमरे के साथ, कैमरा, अब कैमरे से क्या पता चल जाएगा कि यार ये तो आया था, ये तो आया था दस बजे और इस बंदे ने जिसके हाथ में ये मशीनरी थी, यानी ये पंचिंग पंचिंग मशीन का एक्सेस था, इस बंदे ने क्या करा, उस एम्प्लॉय का टाइमिंग चेंज कर दी। कैमरे में दिख रहा है कि दस बजे आया और इस अपने रिकॉर्ड में दिख रहा है कि वो कितने बजे आया, नौ बजे आया। ठीक है, इसका एक और एग्जांपल लेते हैं। तो, जैसे मान लो कोई बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं ना, तो एक डिपार्टमेंट ले लेते हैं, मान लो परचेज डिपार्टमेंट। परचेज डिपार्टमेंट को बड़ी बड़ी कंपनी में क्या बोलते हैं, प्रोक्योरमेंट। यहाँ पे आप लिख सकते हो ऐसे परचेज डिपार्टमेंट। ठीक है, अब एक्चुअल में जो बड़ी बड़ी कंपनी में ऐसा नहीं होता कि कोई सामान खरीदना है, मान लो कंप्यूटर खरीदने हैं तो कंप्यूटर ऐसे मुँह उठा के कहीं से भी खरीद लिए, नहीं, उसका प्रॉपर प्रोसेस होता है, प्रॉपर एक टीम होती है ऊपर से नीचे तक। तो इसमें क्या होता है देखो, पहले पहले क्या होता है, पहले ना मान लो अब कंप्यूटर खरीदने हैं तो होता क्या है, कंप्यूटर खरीदने का ना पहले आ, क्या बोलते हैं उसको, कोटेशन मंगवाई जाएगी।
कोटेशन मंगवाई जाएगी अलग अलग सेलर से, ठीक है। कोटेशंस आएंगी, ये डिपार्टमेंट क्या करेगा ना, उसके पास बहुत सारे सेलर्स होंगे या फिर वो नेट पे देख के या जहाँ भी वो कोटेशंस मंगवाएगा कि भैया तू एक कंप्यूटर कितने में देगा, तू कितने में देगा, तू कितने में देगा, मुझे पचास चाहिए। तो कोटेशन आई, मान लो दस कोटेशन आई, तो दस में से जो बंदा सबसे कम रेट का होगा और क्वालिटी ज़्यादा होगी, यानी रेट कम होगा और क्वालिटी ज़्यादा होगी, वो वाला हम परचेज़ कर लेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है कि बंदे ने क्या किया, जैसा मैंने एग्जांपल दिया था कि सौ रुपये की चीज़ है, उसने क्या दिखा दिया कि मैंने तो जी सौ रुपये में खरीदी है, और सॉरी दस रुपये की चीज़ है, दस रुपये में खरीदी है और सौ रुपये में खरीदी है जी मैंने, नब्बे रुपये का बेनिफिट ले गया। तो ऐसा नहीं होता। कोटेशन आती है, ये एक बंदा कोटेशन लेता है, ठीक है, उसके बाद जो उसका सीनियर होता है, सीनियर को देखो मैं थोड़ा सा बड़ा बना रहा हूँ, सीनियर होता है, सीनियर उसको चेक करता है, ठीक है, सीनियर चेक करता है, उसके बाद वो अप्रूव होती है कि हाँ चलो ठीक है, ये बंदा ठीक है, अब इस बंदे को पचास कंप्यूटर का ऑर्डर दे दो। तो होता क्या है, एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर ले और कोई अपने आप ही गलतियां के चांसेस ख़त्म हो जाए। ये सारी चीज़ जो होती है ये होती है अपना इंटरनल चेक में। यानी internal control तो हो गया ऊपर ऊपर से कि क्या क्या चीज़ें सही होनी चाहिए, क्या पॉलिसी बनानी चाहिए, सबको टाइम पे आना है, ये हो गया internal control. और सबकी टाइमिंग रिकॉर्ड होगी, गलत वाले गलत वाले की सैलरी काटी जाएगी, मतलब जो लेट आएगा उसकी सैलरी काटी जाएगी। ये हो गया इंटरनल चेक। इंटरनल चेक का मीनिंग एक्चुअल में ये भी ये होता है कि एक एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर ले ऑटोमेटिकली, ठीक है, ऑटोमेटिकली चेक करके वो काम करेक्ट हो जाए। ऐसा नहीं है कि उसमें काम गलत हो गया फिर कल को ऑडिट करा के ही चेक होगा, नहीं, एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर ले। जैसे बिल बनता है, अब बिल अब इसने जैसे मान लो बिल बना दिया, ठीक है, अब इस, जब ये कोटेशन होती है ना, कोटेशन लेके जाते हैं तो करता क्या है, ये जिस जो भी ये सेलर है जिससे हमें पचास कंप्यूटर खरीदने वाले हैं, ये एक ना वो देगा, ऐसे कोटेशन देगा अपनी, इसमें पचास कंप्यूटर का रेट लिख के देगा, ठीक है, ये रेट, ये कोटेशन ये चेक करेगा सीनियर मैनेजर, कहेगा कि हाँ चल यार तूने ये सब सही है तो अब तू कंप्यूटर ऑर्डर मार दे। तो जब नीचे वाला बंदा होगा फिर वो ऑर्डर करेगा कंप्यूटर को। तो एक बंदे का काम दूसरे बंदे ने चेक कर लिया ना, ये दस ये दस के दस जो कोटेशन आई थी इसने चेक करी कि हाँ भाई दस में से ना ये वाली बढ़िया है तो ये वाली ऑर्डर कर दे। तो एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर देता ऑटोमेटिकली, तो उसे बोलते हैं हम इंटरनल चेक। अब क्या होता है इंटरनल ऑडिट। internal control के ना ये छोटे छोटे हिस्से हैं, internal control बहुत बड़ा होता है, ये ब्रॉड होता है, ब्रॉड टर्म में। इंटरनल चेक और इंटरनल ऑडिट एक छोटे टर्म है, ठीक है।
अब इंटरनल कंट्रोल भी हो गया, इंटरनल चेक भी हो गया, इंटरनल ऑडिट क्या होता है सर जी? देखो दोस्त, इंटरनल ऑडिट हम पढ़ चुके हैं स्टार्टिंग स्टार्टिंग में, क्लासिफिकेशन ऑफ ऑडिट वाले कॉन्सेप्ट में, टॉपिक में हमने पढ़ा था एक इंटरनल ऑडिट। इंटरनल ऑडिट हमने ये तीसरी बार पढ़ने जा रहे हैं, हमने दो जगह पढ़ा है। चलो अब पढ़ना तो है ही, तो वापस <coughs> sorry, internal audit, internal audit मैंने बताया था आपको, ये अपने ही ऑर्गेनाइजेशन में किसी भी एम्प्लॉय से, चाहे वो सीए हो चाहे ना हो, किसी भी सीनियर मेंबर से, किसी से भी अपने ही ऑर्गेनाइजेशन में सारा काम, सारे प्रोसेस सुचारू रूप से सही ढंग से चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, चाहे वो फाइनेंशियल हो चाहे वो मैनेजमेंट हो, किसी का भी जो ऑडिट करना होता है उसे बोलते हैं इंटरनल ऑडिट। बार बार मैं बोलता रहता हूँ इसमें, चाहे वो सीए हो चाहे ना हो, ठीक है। बाकी चीज़ों में सीए होना ज़रूरी है ऑडिट में, लेकिन इंटरनल ऑडिट में कंपनी खुद ही बोल सकती है अपने किसी सीनियर मैनेजर से कि आप ना इंटरनल ऑडिट करो, एक बार देखो सारी सेल्स का डिपार्टमेंट सही से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। ठीक है दोस्त, तो ये हो गया इंटरनल ऑडिट। अब थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इसको, आपको मोटा मोटा कॉन्सेप्ट सारा समझ में आ ही गया है, अब पढ़ लेते हैं एक बार। देखो, internal control comprises policies and procedures, ये याद रखना है आपको, adopted by the management of entity to assist achieving following objective. मतलब ऐसे पॉलिसीज प्रोसीजर बना के रखे कंपनी अपने ऑर्गेनाइजेशन में, कंट्रोल, ऐसे कंट्रोल बना के रखे। जैसे होता क्या कंट्रोल, आपके घर में आपकी मम्मी कंट्रोल बना के रखती हैं कि ना अब दस बज गए हैं, घर में घुस जा, वापस आ जा, बाहर मत जाइए अब, ठीक है। अच्छा चल आज पार्टी करने जानी है, कोई बात नहीं, लेकिन ग्यारह बजे तक बारह बजे तक घर आ जाइए। ये कंट्रोल है ना, एक आपके ऊपर कंट्रोल है, नियंत्रण रखा हुआ है, ठीक है <laughs> हिंदी में तो उसे बोलते हैं हम कंट्रोल। तो ऐसे पॉलिसीज, ऐसे रूल्स, मम्मी ने रूल्स बना दिया घर पे कि दस बजे घर के अंदर रहना, आना ही आना है आपको, नौ बजे खाना खाना ही है। ये सारे जो रूल्स जैसे आपके घर में होते हैं ना, ऐसे कंपनी में एक पॉलिसीज और रूल्स एंड रेगुलेशन बने होते हैं, उसी के दायरे में रह के काम करना होता है। जैसे कि मैंने बोला था कि सबको नौ बजे आना है, ये क्या पॉलिसी है कंपनी की, सबको नौ बजे आना, छः बजे सात बजे जो भी है छुट्टी हो जाएगी। ये रूल है कि जो जो ग्यारह बजे के बाद आया उसका हाफ डे लगेगा। ये क्या है, ये पॉलिसी है। ये सब आता है इंटरनल कंट्रोल में। जो हमने कल पढ़ा था दोस्त, वो था ऑडिटर का, ठीक है, वो ऑडिट प्रोसीजर प्रोग्राम, वो ऑडिटर के एंगल से था। आज जो हम पढ़ रहे हैं ये कंपनी के एंगल से, क्लाइंट के एंगल से पढ़ रहे हैं, वहाँ पे क्या काम होता है, ठीक है। तो कल वाले क्लास में और आज वाले क्लास में ये डिफरेंस है, तो ये ध्यान रखना, तो थोड़ा समझने में आसानी रहेगी, <laughs> ठीक है। अब देखो, इंटरनल कंट्रोल का जब आप कंटेंट लिखोगे तो उसके ऑब्जेक्टिव भी इसी में ही आ जाएंगे।
ठीक है, आप मीनिंग में ही ऑब्जेक्टिव डाल सकते हो। अगर सिर्फ मीनिंग आए तो भी यही लिखना है पूरा, और ऑब्जेक्टिव आए साथ में तो भी ये पूरा लिखना है। ठीक है, क्यों करते हो जी इंटरनल कंट्रोल पॉलिसी, क्यों बनाते हो इंटरनल कंट्रोल में पॉलिसीज क्यों बनाते हो? ताकि एफिशिएंटली चले बिजनेस, बिजनेस सही तरीके से चले, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट की पॉलिसी सही से बनी हो, मैनेजमेंट भी सही काम करे। Safeguarding of asset, safeguarding of asset क्या होता है सर? असेट खरीदा उस अगर तो वो सही से उसके बिल आए हैं, उस पर डेप्रिसिएशन सही से चार्ज किया हुआ है, एसेट के बिल अकाउंट डिपार्टमेंट के पास है लेकिन एसेट्स की देख रेख एक तीसरे बंदे के पास है। ये सारी चीज़ें होती हैं, मतलब एसेट को आ, सेव करके रखना, उस इसका मतलब सिर्फ इतना ही है, एसेट को सेव करके रखना, जो कि वर्ड से समझ में आ रहा है, बट इसको लोग वैसे लिखने में दिक्कत कर जाते हैं। इसके बिल्स हमारे पास पूरे हैं एसेट के, ठीक है, एसेट फैक्ट्री में रखा हुआ है, उस पर प्रॉपरली काम हो रहा है, उस पर हम डेप्रिसिएशन चार्ज कर रहे हैं, ये सारी चीज़ें मिला के इस पॉइंट में आती हैं। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिव क्या है? इंटरनल कंट्रोल रहेगा, आपने पॉलिसीज़ बना के रखी होंगी, रूल्स एंड रेगुलेशन बना के रखे होंगे, तो फ्रॉड और एरर कम होंगे। फिर आपको पता है एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक करेगा इंटरनल चेक में, इंटरनल कंट्रोल के अंदर इंटरनल चेक आता है ना। मान लो एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक करेगा तो गलतियां तो वैसे कम होंगी, कितने बंदे फ्रॉड होंगे। <coughs> ठीक है, लास्ट में अगला क्या है? एक्यूरेसी। इंटरनल कंट्रोल में क्या होता है, जब सब कुछ चेक होता रहेगा तो सब कोई काम सही तरीके से होगा, एक्यूरेट होगा, सारा काम टाइमली होगा। तो ये सब किस में आ गया? इंटरनल कंट्रोल में। ठीक है दोस्त, तो इंटरनल कंट्रोल में कभी भी क्वेश्चन आएगा तो आपको ये पूरा लिखना होगा, नॉट जस्ट कि आपने ऊपर की वो दो लाइन लिख दी। इसमें अगर डेफिनेशन लिखी होगी तो भी ये डेफिनेशन के साथ मेन ऑब्जेक्टिव लिखने का बोलेगा तो भी ये पूरा लिखना है आपको, तभी नंबर मिलेंगे। <clears throat> लिमिटेशन क्या होती है इंटरनल कंट्रोल की यार, बताओ क्या हो सकते हैं लिमिटेशन? सर लिमिटेशन क्या होंगी बताओ। एक तो कंपनी में सारी चीज़ें चेक कर रहे हैं तो उसमें लिमिटेशन क्या हो सकती हैं? लिमिटेशन तो नहीं होनी चाहिए। नहीं दोस्त, होती है लिमिटेशन। इंटरनल कंट्रोल कंट्रोल बैठाने से अब आपने एक बंदे की जगह दो बंदे लगा लिए तो खर्चा तो बढ़ गया ना। <coughs> एम्प्लॉय काम पे टाइम पे नहीं आते थे तो आपने वो पंचिंग मशीन लगा दी। पंचिंग मशीन लगाने में, वो थंब इंप्रेशन लगाने में खर्चा तो आया होगा ना मशीन लगाने में। वो मशीन लगेगी, उसमें सॉफ्टवेयर डलेगा, उसमें हर उसमें रिपोर्ट्स निकलेंगी, उसमें एक बंदा और बिठाना पड़ेगा, उसको काम देना पड़ेगा कि हर रोज़ चेक करिए भैया कौन कितने टाइम पे आया। ठीक है, तो ये कॉस्टली होता है, खर्चा आ जाता है इसमें।
तो इसमें इसने क्या बोला है कि अगर देखो आप कॉस्ट कॉस्टली भी बोल सकते हो या फिर दूसरे तरीके से लिख सकते हो, जैसे इसमें लिखा हुआ है कि management decision to choose cost effective control system may reduce the effectiveness of internal control system. अगर मैनेजमेंट ने कोई ऐसा डिसाइड कर लिया है कॉस्टली, आप इसको ये भी लिख सकते हो कि इन, आ, कि imposition of internal control is costly in the organisation. लेकिन इसमें घुमा फिरा के लिखा है कि मैनेजमेंट अगर इंटरनल कंट्रोल पे पैसा कम खर्च करेगा, देखो लाइन क्या लिखी है, घुमा के लिखी है, कम खर्च करेगा तो उसका जो काम है वो उसकी इफेक्टिवनेस कम हो जाएगी। इंटरनल कंट्रोल पे, इंटरनल कंट्रोल में जो पॉलिसी बनाई है उसकी इफेक्टिवनेस कम हो जाएगी। मान लो पंचिंग मशीन डालता ही नहीं है, बस बोल रहा है कंपनी कि सबको टाइम पे आना है नौ बजे, ठीक है, लेकिन उसने टाइम पे आने के लिए वो मशीन लगाई नहीं, अब लगाएगा ही नहीं तो बंदे तो रजिस्टर में एंट्री करेंगे, दस बजे आने के बाद नौ बजे कर देंगे एंट्री, तो इंटरनल कंट्रोल कम हो गया ना। यानी नौ बजे आने वाले जो रूल बनाया गया था कंपनी में वो तो इफेक्टिव ही नहीं रहा, ठीक है। अब रजिस्टर में तो बंदा अपने हाथ से लिख देगा कि मैं तो नौ बजे आया था, एंट्री होती है ना सुबह रजिस्टर में एंट्री, ठीक है। दूसरा, there are chances of misuse by person authority. देखो मान लो मैंने क्या बताया था इस एग्जाम्पल में, इसीलिए बताया था, अरे इसके पास अथॉरिटी थी ना, इस बंदे के पास, इसके पास अथॉरिटी थी कि ये मशीन में चेक वेक कर सकता है चीज़ें, ठीक है। अब इस बंद, ये बंदा क्या कर सकता है, मिसयूज कर सकता है। मेरी बातचीत अच्छी है, मैं रोज़ कंपनी में लेट जाता हूँ, ठीक है, आराम से जाता हूँ ग्यारह बजे, मुझे पता है कि जिस बंदे के हाथ में इस मशीन का कंट्रोल है वो मेरा दोस्त है, मैं जाऊँगा बारह बजे, ठीक है, <coughs> अपने दोस्त से बोल दूँगा कि भाई आज लेट आऊँगा, <coughs> सॉरी आज लेट आऊँगा, तो एक काम करियो मेरी अटेंडेंस है नौ बजे कर दियो, सिस्टम में जाके कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर खोल के उसमें नौ बजे डाल दियो। पंचिंग तो मैं लगाऊँगा बारह बजे की, अंगूठा तो बारह बजे लगाया मैंने, लेकिन ये मेरा दोस्त क्या करेगा, इसके पास अथॉरिटी है ना, तो ये क्या करेगा, मेरी अटेंडेंस सही कर देगा। तो इसमें यही बोला है जिसके पास अथॉरिटी है वो इसका मिसयूज कर सकता है, ठीक है। अगला, internal control objective may be defeated by manipulation of management. भाई अब बताओ क्या क्या बात कर रहा है कि जो मैनेजमेंट है जिसने ये पॉलिसी बनाई है कि सबको नौ बजे आना है, वो मैनेजमेंट चाहे तो खुद ही इस चीज़ का उल्लंघन कर सकता है ना, इस रूल का। मैनेजमेंट खुद ही बारह बजे आ रहा है, बताओ क्या करोगे आप, कंट्रोल तो रहा ही नहीं, मैनेजमेंट खुद इतना लेट आ रहा है। <laughs> तो जो बड़े लोग होते हैं, जो टॉप लेवल के लोग होते हैं, वो खुद पॉलिसीज़ का <coughs> उल्लंघन कर देते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, since internal control system involve routine transaction, irregular transaction may overlooked. अब होता क्या है ना यार इसमें, देखो ये चीज़ें ना लाइन समझ में कम आ रही होंगी, इसीलिए मैं समझा रहा हूँ।
मान लीजिए कोई ऐसा काम है जो नॉर्मली ठीक ही होता है, ठीक है, उसमें कोई दिक्कत नहीं आती है। चलो अभी अटेंडेंस का एग्जांपल ले रहे हैं तो उसी का लेके चलते हैं। मान लो लोग जाते तो हर रोज़ छः बजे ही हैं, वो जाने का टाइम फिक्स है मान लो, और कोई बंदा छः बजे से पहले जाता ही नहीं है, और ये नॉर्मल है कंपनी में, कोई ध्यान नहीं देता इस पर, सब छः बजते हैं उसके बाद सब निकलते हैं गार्ड के सामने से, कंपनी <coughs> गेट गेट से निकलते हैं, कोई जल्दी जाता नहीं है, ये नॉर्मल है बहुत। तो बंदे ना इस पर ध्यान नहीं देते हैं, कभी कभी चीज़ें इतनी नॉर्मल हो जाती हैं कंपनी में, उस पर ध्यान देना लोग बंद कर देते हैं। होता है ना कि भैया ये तो मेरा बढ़िया एम्प्लॉई है, ये तो ढंग से काम करता है, छोड़ ना, इसने काम किया होगा तो ठीक ही किया होगा, ये नॉर्मल हो गया। बट ऐसे चीज़ों में गलतियाँ जब हो जाती हैं ना तो बड़ी दिक्कत होती है। तो हर चीज़ को जब हम कुछ ऐसे चीज़ को जब नॉर्मलाइज हो जाता है तो उसमें हम लोग क्या करते हैं, नेगलेक्ट कर देते हैं और गलतियाँ ढूंढते ही नहीं हैं, ठीक है। तो जब इरेगुलर चीज़ आ जाती है, कोई कोई चीज़ नहीं आ जाती है, तब इंटरनल कंट्रोल का फेलियर हो जाता है, ठीक है। हर बार तो छः बजे आ रहे हैं, एक दिन क्या हुआ, एक बंदे को काम था, ठीक है, उसको फ़ोन आ गया, फ़ोन आ गया मम्मी का, मम्मी लिखा रहता है ना, बाकी आप समझ जाओ, लड़के को फ़ोन आ रहा है मम्मी का, तो किसका फ़ोन होता है कि आज जी मुझे पाँच बजे मिलना है, ठीक है दोस्त। तो क्या करेगा, वो निकल गया। अब लोगों को पता है कि लोग जाते तो छः बजे ही हैं, तो लोग कंपनी में उन्होंने अटेंडेंस चेक ही नहीं करी, वो बंदा आ, दो बजे ही निकल गया, लंच में ही निकल गया, क्या करोगे? तो इतना भी कॉमन नहीं हो जाना चाहिए ताकि आपका इंटरनल कंट्रोल सिस्टम ही फेल हो जाए। Changes in conditional may affect effective internal control. अब चलो ये एग्जांपल कंटिन्यू करते हैं। मान लीजिए बारिश आ गई एक दिन, ठीक है, <coughs> बारिश आ गई और बंदा एम्प्लॉयज़, सारे एम्प्लॉय के पंद्रह मिनट लेट, कोई आधा घंटा लेट, कोई दो घंटे लेट आ रहा है। अब सिचुएशन तो चेंज हो गई ना दोस्त, तो आज के दिन लेट आने में तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसा तो नहीं आज के दिन की भी सैलरी काट लेनी चाहिए कंपनी को, <clears throat> ठीक है। तो कुछ ऐसी पॉलिसीज़ होती हैं। अब <coughs> प्रोक्योरमेंट वाला एग्जांपल लिया था जो हमने, पचास कंप्यूटर वाला। मान लीजिए कि सामने वाले ने हमें एक कंप्यूटर का रेट दिया था पचास हज़ार, ठीक है। अब क्या हुआ, हमने बोला था कि भैया डिलीवरी लेंगे हम पंद्रह दिन के बाद। अब पंद्रह दिन में क्या हुआ ना, मार्केट में रेट बढ़ गया। चाइना से कम, इंडिया ने क्या किया, चाइना से इंपोर्ट पर बैन लगा दिया, ठीक है। अब वहाँ से बैन लग गया तो जो पचास हज़ार का कंप्यूटर मिल रहा था अब वो मिल रहा है साठ हज़ार का।
ठीक है, और आपने जो इंटरनल कंट्रोल बिठाया था वो सीनियर बंदा बिठाया था, वो कहेगा कि यार मैंने तेरे को कहा था कि पचास हज़ार वाला कंप्यूटर लेना है, अब तूने साठ हज़ार वाला मंगवा लिया, तो क्या हुआ, सिचुएशन चेंज हो गई ना। तो कंट्रोल, कंट्रोल में तो लिखा हुआ है कि इतने का ही मंगवाना है, बट सिचुएशन चेंज के साथ साथ कई बार क्या होता है, हमारी कंट्रोलिंग पॉलिसी जो रूल्स रेगुलेशन होते हैं <coughs> वो चेंज नहीं होता तो दिक्कत हो जाती है। ठीक है, तो जहाँ पे चेंज आ जाता है वहाँ पे कंट्रोल पॉलिसी थोड़ी सी ख़राब हो जाती है।